हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं pyaz ke pakode. जब मन किया कुछ चटपटा क्रिस्पी खाने का, झट से बनाने वाली चीज़ में पकोड़ा ही आता है। pyaz ke pakode तो सबको पसंद भी आता है। चलिए शुरू करती हूँ इस रेसिपी को बनाना। यहाँ पर मैं दो बड़े साइज़ का प्याज ली हूँ, इसे मैं ऐसे लंबाई में कट कर लिया है। और यहाँ पर मैं एक मीडियम साइज़ का आलू ली हूँ, इसे मैं छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आलू ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो आलू को स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने एक बोल में अब मैं प्याज डाल दूंगी पहले। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालूंगी और नमक और प्याज को अच्छी तरह से मिक्स करूंगी ताकि प्याज का जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो निकल जाए नमक देने से। अब कवर लगाकर पाँच से दस मिनट तक रख देते हैं साइड में। अब कवर निकाल लेती हूँ। अब इसी स्टेज पे हम आलू डाल देंगे जो हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। अब मैं एक चम्मच अजवाइन डालूंगी, दो हरी मिर्च कटा हुआ। अगर छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च में तीखा कम होता है। एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक चम्मच डालिएगा। चावल का आटा देने से क्या होता है, पकोड़ा बहुत ही क्रिस्पी बनता है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी ताकि प्याज, आलू और मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब मैं आधा कटोरी बेसन डालूंगी, लेकिन थोड़ी-थोड़ी करके पहले डालूंगी मैं बेसन और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पर मैं पानी का यूज़ नहीं करूँगी, अगर आप चाहे तो दो से तीन चम्मच पानी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं प्याज में नमक डाली थी ना, तभी पानी रिलीज़ हो गया था प्याज से, इसीलिए मैं पानी का यूज़ नहीं कर रही हूँ। थोड़ी क्विक बेसन डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। हम लोग का मिश्रण तैयार है। यहाँ पर मैंने तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। एक टूथपिक डालकर मैं देखती हूँ, देखिए तेल में बबल्स आना शुरू हो गया है। इसका मतलब क्या है कि तेल ना ही ज़्यादा गर्म है और ना ही ठंडा है, मीडियम टेम्परेचर में तेल है। अब थोड़ी-थोड़ी करके मिश्रण लेकर पकोड़े फ्राई कर लूँगी और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखी हूँ मैं। दूसरा साइड भी पलट देती हूँ ताकि पकोड़े अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। देखिए पकोड़ा हम लोग अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब इसे निकाल लेती हूँ।
और सारे पकोड़े हम ऐसे ही फ्राई कर लूँगी। अब इसे मैं सर्व कर लूँगी। मैंने सर्व कर लिया है और मैंने सॉस और ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो चाय के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है। Thank you.